हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज इस वीडियो में बात करूंगा मैं एथेनॉल ब्लीडिंग पेट्रोल के बारे में। एथेनॉल ब्लीडिंग पेट्रोल होती क्या है कि पेट्रोल में हम एथेनॉल को मिक्स करते हैं। सन 2014 से पेट्रोल में जो एथेनॉल की मात्रा है वो 1.5 परसेंट है और 2025 तक इसको 10 परसेंट बढ़ाने की योजना है, जबकि 2030 तक इसको 20 परसेंट बढ़ाने की है। तो जो भी एथेनॉल है वो हमें शुगर इंडस्ट्री जितनी भी है, यानी कि जो गन्ने से हमें प्राप्त होता है, तो एथेनॉल हमें शुगर इंडस्ट्री से मिलेगा। तो अगर हम 20 परसेंट उसमें एथेनॉल मिक्स करेंगे पेट्रोल में, तो शुगर इंडस्ट्री के जितने भी कंपनियां हैं या जितने भी शेयर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी। तो देखते हैं, ये आप यहाँ पर ये रिपोर्ट देख सकते हो, target of 20 percent ethanol blending in petrol by 2030। इसके तीन बहुत बड़े फ़ायदे हैं और तीन बहुत बड़े फ़ायदे क्या हैं मैं आपको ये दिखाता हूँ। जो पहला फ़ायदा है, it has lead to a reduction of 27 lakh ton of carbon emission, यानी कि जो कार्बन एमिशन है 27 लाख वो कम होगा। सेकंड है save foreign exchange worth 41,000 crore, यानी कि इकतालीस हज़ार करोड़ हमारे बचेंगे फॉरेन एक्सचेंज के। और जो थर्ड जो मेनली है, farmer of the country have earn 40,600 crore in the last eight years due to increase in ethanol blending, यानी कि अगर हम 20 परसेंट एथेनॉल को उसमें पेट्रोल में मिक्स कर देते हैं तो जितने भी हमारे किसान हैं उनको चालीस हज़ार छः सौ करोड़ लास्ट एट ईयर्स में अर्न अर्न कर सकते हैं। और इसकी जो और भी फ़ायदे क्या हैं एथेनॉल ब्लीडिंग पेट्रोल के प्रोग्राम के तहत, हमारी जो एनर्जी सिक्योरिटी हमें मिलेगी और जो इम्पोर्ट डिपेंडेंसी ऑन फ्यूल, यानी कि जो हमारी डिपेंडेंसी है फ्यूल पर वो हमारी कम होगी और फॉरेन एक्सचेंज हमारा सेव होगा और बूस्ट टू एग्रीकल्चर, यानी कि एग्रीकल्चर को बढ़ावा मिलेगा। 2018 से, सॉरी ये क्या है, 20 percent ethanol blending in petrol by 2030। लेकिन क्या है, एडवांस में ही इसको 20 परसेंट दो हज़ार पच्चीस तक करना है, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक 20 परसेंट करना है और ये स्टार्ट कर दिया जाएगा। ये देख सकते हो आप यहाँ पर, road map of ethanol blending in India 2020 और 25 released in June 2021, maintained an intermediate milestone of 10% blending by November 2022, यानी कि नवंबर 2022 तक 10% ब्लीडिंग करनी है और 2025 और 26 तक 20% करनी है, यानी कि तीन चार साल पहले ही, यानी कि इस पर काम बहुत तेज़ी से होगा। इससे आप जितने भी शुगर इंडस्ट्री हैं और उनके शेयर्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी। तो उसी टाइप का मैं आपको एक शेयर बताऊंगा।
तो उत्तम शुगर के जो प्रोडक्ट हैं वो है लिक्विड शुगर है और नेचुरल ब्राउन है शुगर है और शुगर केप्स है और आइकैनिक शुगर है। ये इस तरह और एक और है शुगर स्केच। तो इस तरीके के इसके कई सारे प्रोडक्ट हैं। और ये उत्तम शुगर है जो पावर को भी जनरेट करती है और इंडस्ट्रियल अल्कोहल को भी जनरेट करती है और उसके साथ साथ एथेनॉल को भी प्रोड्यूस करती है। एथेनॉल को ये साल में 270 दिन तक प्रोड्यूस करती है, जिसमें इसकी क्वांटिटी रहती है एक लाख पचहत्तर हज़ार लीटर पर ईयर के हिसाब से। ये मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दूँगा, ये आप पढ़ लेना। तो ये थे इसकी साइड पर। और अब हम इसके क्लाइंट के बारे में बात करते हैं। तो उत्तम शुगर के जो क्लाइंट हैं वो हैं बिग बाज़ार है, बहुत बड़े बिग बाज़ार है, मदर डेयरी है, पतंजलि है, पेप्सी है, पार्ले है और डाबर इंडिया है, इजी इजी डे है, कैफ़ी कॉफ़ी डे है, फ्लिपकार्ट है, अमेजन है और we mart है, प्राइड प्लाजा है, हाइपर सिटी है, ग्रोसरी है और बहुत सारे इसके हैं, द ललित है और ये क्या है हमदर्द है, बहुत सारे हैं, ब्रिटानिया है, केंद्रीय भंडार है। तो इतने सारे ये इस कंपनी के क्लाइंट हैं जिनसे ये चीनी वगैरह ख़रीदते हैं। तो ये थे इसके क्लाइंट।
तो बात करते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। तो कंपनी की जो मार्केट कैप है वो है 1130 करोड़ की और जो स्टॉक का पीई है वो 8.38 है और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड है 22.3। इस कंपनी पर जो डेट है वो 640 करोड़ का है, जबकि नेट प्रॉफिट 135 करोड़ है। इस इसने एक साल के अंदर 104 परसेंट का रिटर्न दिया है और करंट प्राइस मैंने आपको बताई थी 295 है। और रिटर्न ऑफ इक्विटी की बात की जाए तो 33.7 है, जबकि फ्री कैश फ्लो इसके पास है 463 करोड़ का। प्रमोटर की होल्डिंग बहुत अच्छी है 74.4 और ग्रोथ फैक्टर इसमें बहुत है 7, यानी कि आउट ऑफ टेन सत्तर परसेंट इसमें ग्रोथ फैक्टर है। ईपीएस की बात की जाए तो ईपीएस बहुत है 35.4 और डेट टू इक्विटी 1.38। तो ये थे इसके फंडामेंटल्स। तो आप यहाँ पर प्रोस और कॉन्स देख सकते हो। कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड वेट और company has good return on equity 25.3 last three years. Cons की बात करते हैं तो कंपनी रिपीटिंग प्रॉफिट और प्रमोटर की होल्डिंग प्लस टू है thirty three point four one percent, जबकि प्रमोटर की होल्डिंग 74.4 परसेंट है। तो ये थे प्रोस और कॉन्स। एम सी एसेंशियल में जबकि इसको 82 परसेंट तक पास किया गया है। तो आप इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट देख सकते हो। यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट तो जून 2019 और मार्च 2022 को कंपैरिजन करते हैं तो जो सेल्स हुई थी 361 की और अभी इसकी जो सेल हुई थी 490 करोड़ की हुई है।
और ऑप्टिमम प्रॉफिट मार्जिन 14 परसेंट था, जो अब बढ़कर हो गया है 20 परसेंट। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 50 करोड़ थी, जो अब बढ़कर हो गई है 96 करोड़। प्रॉफिट बिफोर टैक्स 23 करोड़ था, जो अब बढ़कर हो गया है 77 करोड़। नेट प्रॉफिट 15 करोड़ थी, जो अब बढ़कर हो गया है 61 करोड़ 61 करोड़। और ईपीएस की बात करें तो 3.97 था, जो अब है 16.01। तो ये थे इसके क्वार्टरली रिजल्ट, जो कि बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। तो बात करते हैं अब इसके रिटर्न्स के बारे में। तो आप देख सकते हो वन मंथ में इसने रिटर्न 24 परसेंट, थ्री मंथ में इसने रिटर्न 46 परसेंट, सिक्स मंथ में 81 और वन ईयर्स में 104, टू ईयर्स में रिटर्न 326 और थ्री ईयर्स में 126 और फाइव ईयर्स में 137 परसेंट तक का रिटर्न देखने को मिला है। तो अगर इसके फाइनेंशियली ओवरव्यू के बारे में बात करते हैं तो रेवेन्यू आप देख सकते हो, रेवेन्यू इसका बढ़ा है, हर साल बढ़ा है रेवेन्यू। यहाँ पर 2018 में था बारह सौ तैंतालीस करोड़ और अभी इसका है दो हज़ार चौंतीस करोड़। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट 2018 में 17 करोड़ थी, जो अब है एक सौ वन थर्टी फोर करोड़। और ईपीएस की बात की जाए तो ईपीएस भी 2018 में था 4.52 रुपीस और अभी है 35.38। और डेट टू इक्विटी यानी डेट टू इक्विटी कम हो रही है, तो 2018 में 3.85 थी, जो अभी है 1.38, यानी कंपनी अपना कर्ज पटा रही है। रिटर्न ऑफ इक्विटी की बात की जाए तो रिटर्न ऑफ इक्विटी 2018 में 9.65 थी, जो अभी है 29.15, यानी कि कंपनी पूरी तरह प्रॉफिट में है, ग्रोथ में है, डेट टू इक्विटी कम हो रही है और रेवेन्यू बहुत ज़्यादा है। तो ये था इसका फाइनेंशियली ओवरव्यू।